तो कैसे वो बंटाय की पब्लिक आई होप आप लोग अभी तक बढ़िया ही होंगे तो आज मैंने सोचा कि आज की वीडियो में हम लोग हनी पाजी का जो उनका न्यू एल्बम ग्लोरी आ रही है क्यों नहीं उसके बारे में थोड़ी बात चीत कर ले वैसे तो पाजी का जब ग्लोरी एल्बम के बारे में तो जैसे कि आपको पता ही है कि अभी कुछ दिन पहले हनी पाजी ने अपने ग्लोरी के पोश्टर को ड्रॉप किया था उस टाइम से ये पोश्टर सबको भाई काफी तगड़ा लग रहा था और इस पोश्टर पर लिखा होता है कि कमिंग सू सो फाइनिली इतने बिन बीतने के बाद यो यो हनी सिंग ने अभी दो दिन पहले अपने ग्लोरी एल्बम के फ़र्स सॉंग के एक वीडियो को लीक किया था जिसको देखने के बाद भाई कसम से एक टाइम के लिए मैं शॉक्ट भी हो गया था क्योंकि पाजी के ये लुक को देखकर बिलकुल वन बोटल सॉंग की याद दिलाती है उनके स्टाइल को भी देखकर बिलकुल वन बोटल जैसा सेम टू सेम सा लगता है और आप मेंसे काफी लोग ये भी सोच रहे होंगे कि मैं हनी पाजी की इतनी बात क्यों कर रहा हूँ क्योंकि मेरा चैनल तो M.W. बंटाई के लिए है तो देखो पब्लिक मैं सबसे बड़ा फैन M.W. बंटाई काई हूँ और वही हमेशा मेरे फेवरेट रैपर, फेवरेट सिंगर, फेवरेट सेलिबरिटी सब कुछ वही है लेकिन जैसा कि आप सबको पताई है कि हनी पाजी और M.W. बंटाई कितने अच्छे दोस्त है जो उनका ये अलबम था जुलाई में आने वाली थी, लेकिन अब ये अलबम सीधा अगस्ट में ड्रॉप होगी आप उनका फर्श मिलियनेर सॉंग अगस्ट में ही ड्रॉप होगा और M.W. बंटाई ने भी पाजी के इस पोस्टर पर लाइक कर रखा था तो आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो बागी आप लोग पाजी के इस अलबम के लिए कितने ज्यादा एक्साइड़ है मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ लेकिन मुझे तो सबसे ज्यादा अभी वेट M.W. बंटाई और यो यो पाजी के कॉलाबरेशन का ही है क्योंकि ज अब लिए आज की वीडियो में इतना ही मिलता हूँ आपको में नेक्स्ट वीडियो में जब तक क्ले वाई बाई